वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीड़ पराई जाने रे।
भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की 150वीं जयंती पर इस बार समूचा विश्व कुछ अलग करना चाहता है। इसी कड़ी में भारत और रूस ने महात्मा गांधी की 150वीं जयंती मनाने का एक अनूठा तरीका खोजा है। रूस की राजधानी मास्को से 250 किलोमीटर की दूरी पर बसा है महान विचारक, दार्शनिक, उपन्यासकार लियो टॉलस्टॉय का पैतृक गांव यास्नाया पोल्याना। यहाँ पर महात्मा गांधी और लियो टॉलस्टॉय के जीवन से आधारित एक अनूठी प्रदर्शनी लगाई गई है। कहते हैं कि 1910 में टॉलस्टॉय की मृत्यु से पहले दोनों के बीच नियमित पत्राचार था, जिसको लेकर गांधी जी और टॉलस्टॉय के बीच हुए पत्राचार और उनके विचारों का यहाँ पर विस्तृत उल्लेख किया गया।
सकल लोक मान सहुने वंदे।
रूस के लिए लियो टॉलस्टॉय और भारत के लिए महात्मा गांधी के विचार इतने प्रभावशाली हैं जिसे आज का समाज न सिर्फ जानना चाहता है बल्कि उनकी विचारधाराओं के अनुरूप अपने को ढालकर एक सभ्य समाज की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने में प्रयासरत है। टॉलस्टॉय के पैतृक गांव में उनकी चीजों को सहेज कर रखा गया है। इस संग्रहालय में उनके द्वारा उपयोग किए गए पलंग, जूते, कपड़े, चश्मा, कलम, किताबें, चादर, घड़ी और उनकी कब्र भी स्थित है।
वैष्णव जन तो तेने कहिए जे। वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीड़ पराई जाने रे।
टॉलस्टॉय और गांधी जी का एक दूसरे पर अमिट प्रभाव था। यही वजह है कि भारत और रूस ने उनसे प्रेरणा लेकर अपने संबंधों को बेहतर बनाया है, जो 70 सालों से ये दोस्ती आज तक अटूट बंधन में बंधी है। इसी परंपरा को लेकर टॉलस्टॉय की जन्मभूमि पर एक दिवसीय प्रदर्शनी का आयोजन हुआ। इस कार्यक्रम में भारतीय राजदूत श्री DB Venkatesh Verma की अगुवाई में केंद्रीय मंत्री श्री प्रकाश जावड़ेकर भी उपस्थित थे। मास्को में भारतीय राजदूतावास और जवाहरलाल नेहरू सांस्कृतिक केंद्र के पूर्ण सहयोग से इस कार्यक्रम में गांधी जी और टॉलस्टॉय के साहित्य, जीवन और दर्शन पर तुलनात्मक विचार अभिव्यक्त किए गए। इस कार्यक्रम में रूसी भारतीय मैत्री संघ Disha के अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर सिंह सहित अनेक गणमान्य लोग उपस्थित थे।
गौरतलब है, रूस में महात्मा गांधी के विचारों को प्रदर्शित करना और महान साहित्यकार टॉलस्टॉय के उनके प्रति किए गए उल्लेखों को आम जनमानस को दिखाना निश्चय ही अनूठा प्रयास है। यही वजह है कि लोग ऐसे ही नहीं भारत और रूस की दोस्ती के किस्से गुनगुनाते फिरते हैं।
ભાણે નરસયો દર્શન કરતા કુળાઈ ગોતેર થાર્યા રે.
વૈષ્ણવ જન તો તેને કહીએ જે પીડ પરાઈ જાણે રે.